Hello friend, welcome back to my video. आज के इस वीडियो में हम लोग bihar special प्रश्नों करेंगे। वही प्रश्न जो कि पिछला वीडियो में था, पार्ट वन इसका आ चुका है। आप चाहे तो हमारे चैनल पर जाकर जरूर देखिएगा उसको। उसी के कुछ रिमेन प्रश्न है। चैप्टर का नाम है पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोत, उन्हीं से प्रश्नों को लिया गया है। ठीक है, ये प्रश्न जो है bihar special है और आपके किसी भी एग्जाम जैसे बीपीएससी या बीएसएससी या फिर कोई भी एग्जाम हो, बिहार पुलिस एसएस एसआई हो गया या फिर एएसआई हो गया, कांस्टेबल हो गया, सभी के लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो चलिए वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है, निम्न में से किस शासक ने राजगीर की किलेबंद दीवार का निर्माण करवाया था? ऑप्शन है आदित्य सेन, धर्मपाल, कृष्णगुप्त या अजातशत्रु। तो इसका सही जवाब होगा अजातशत्रु, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, राजगीर की किलेबंद दीवार एवं बराबर की गुफाओं का अध्ययन किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है मार्क कुर्क, बुकानन, हैमिल्टन या बी और सी दोनों। तो जो राजगीर का किलेबंद दीवार है और जो बराबर की गुफा है, इसका अध्ययन किया गया था बुकानन और हैमिल्टन के द्वारा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, शशांक के स्वर्ण सिक्के कहाँ से मिले हैं? ऑप्शन है पटना, नालंदा, गया या बी और सी दोनों। तो सही जवाब होगा बी और सी दोनों, यानी कि नालंदा और गया दोनों जगह से शशांक के स्वर्ण के सिक्के मिले हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बराबर की पहाड़ियों में अशोक एवं उसके पौत्र दशरथ द्वारा निर्मित गुफाओं का वर्णन किसने किया था? ऑप्शन है major Barrow, major Cook, major Kitto या फिर हैमिल्टन। तो इसका सही जवाब होगा मेजर किट्टो, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने कुर्कीहार कुर्की कुर्कीकार कुम्हारार पाटलिपुत्र के टीले का उत्खनन करवाया था? ऑप्शन है मेजर किट्टो, लिनग्राड, बुकानन या डेविड होप। तो इसका जो सही जवाब होगा ये होगा मेजर किट्टो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसे भारतीय पुरातत्व विज्ञान का जनक कहा जाता है? ऑप्शन है major Buchanan, George Orwell, Cunningham या लॉर्ड कर्जन। सही जवाब होगा कनिंघम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बिहार के पुरातात्विक स्थलों की पहचान कब हुई थी? ऑप्शन है 1855, अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ उनसठ या फिर 1861। तो जो बिहार के पुरातात्विक स्थल है इनकी पहचान हुई थी 1861 में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है किसके द्वारा बिहार के पुरातात्विक स्थलों की पहचान की गई थी? ऑप्शन है कनिंघम, मेजर किट्टो, मेजर बारो या हैमिल्टन। तो इसका सही जवाब जो होगा वो होगा कनिंघम, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने बोधगया में स्थित बोधि मंदिर का बारे में बताया था? ऑप्शन है बुकानन, लिनग्राड, जेम्स होप्स या कनिंघम। तो बोधगया के बोधि मंदिर के बारे में जो बताए थे वो थे कनिंघम, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा यहाँ पर। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने राजगीर से 11 किलोमीटर के दूर पर स्थित बड़गांव की खोज की जहां प्राचीन नालंदा महाविद्यालय स्थित है? ऑप्शन है Cunningham, James Cook, David Hare या कार्ल मैजिन। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए कनिंघम। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निम्न में से किस स्थान से कुमारगुप्त एवं स्कंदगुप्त का प्रसिद्ध पाषाण लेख मिला है? ऑप्शन है मुंगेर, पटना, नालंदा या गया। इसका सही जवाब जो होगा वो होगा नालंदा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही होगा। आगे बढ़ते हैं, पटना विश्वविद्यालय में कब प्राचीन भारतीय इतिहास एवं पुरातत्व विभाग की स्थापना की गई? ऑप्शन है 1948, 1949, 1950 या 1951। सही जवाब होगा 1949, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है, किसने 1950 में वैशाली एवं 1951 में कुम्हारार का उत्खनन करवाया था? ऑप्शन है के देव, डॉक्टर सोम प्रकाश, डॉक्टर अल्तेकर या ए और सी दोनों। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या ए और सी दोनों, यानी कि के देव और डॉक्टर अल्तेकर दोनों थे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, राज्य पुरातत्व निदेशालय की स्थापना कब हुई? तो राज्य पुरातत्व निदेशालय की स्थापना की बात की जाए, ऑप्शन है 1960, 1962, 1964 या 1966। सही जवाब होगा 1962, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। अगला है, जातक कथाओं का संबंध किस धर्म से माना जाता है? ऑप्शन है जैन, बौद्ध, सिख या शैव। तो इसका जो जातक कथा है यह संबंधित है बौद्ध धर्म से। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, जातक कथाओं में स्वर्ण सिक्के हेतु किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो जातक कथाओं में स्वर्ण सिक्के हेतु जो शब्द का प्रयोग किया गया है उसके लिए ऑप्शंस हैं रूपक, कनिष्क, निष्क या कर्ण। सही जवाब होगा निष्क, यानी कि ऑप्शन संख्या सी सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
बिहार के किस क्षेत्र से प्राचीन स्वर्ण सिक्के प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन है पटना, वैशाली, मुंगेर या कहीं से नहीं। इसका सही जवाब डी होगा, कहीं से नहीं, ये प्राप्त हुए गया से। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। अगला है, आरंभिक सिक्कों को ब्लैंक कहा गया है। क्या कहा गया आरंभिक सिक्कों को? ऑप्शन है कर्ण, पन्न, आहत या निष्क। सही जवाब होगा आहत सिक्के, क्योंकि इनको किसी सांचे पर दबाकर या ढालकर बनाया गया है। ठीक है, अगला है, बृहदारण्यक उपनिषद के अनुसार विदेह के राजा खाली स्थान ने निष्क यानी स्वर्ण सिक्के दान में दिए थे। तो विदेह के राजा कौन थे? जनक, कपिल, शुद्धोधन या सिद्धार्थ। इसका सही जवाब होगा राजा जनक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार से प्राप्त प्राचीन सिक्के मूलतः आहत सिक्के ही हैं, जिन्हें अनेक नामों से जाना जाता है। इनका और नाम क्या है? पर्ण, कासापर्ण, धारण या एबीसी तीनों। ठीक है, इसका सही जवाब होगा एबीसी तीनों। इसको पर्ण भी कहते हैं, कार्सापर्ण भी कहते हैं और धारण भी कहते हैं। ठीक है, अगला है, बिहार के किस स्थान से रजत आहत सिक्के मिले हैं? ऑप्शन है लोहानीपुर, मोतीपुर, फतुहा या एबीसी तीनों। इसका सही जवाब होगा डी नंबर, यानी कि तीनों जगह से मिले हैं, यानी कि ऑप्शन संख्या डी सही होगा यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। गुप्तकालीन बिहार में किस धातु के सिक्के प्रचलित थे? ऑप्शन है सोना, चांदी, तांबा या तीनों। ठीक है, यहाँ पर भी ऑप्शन नंबर डी सही होगा, क्योंकि ये तीनों सिक्के ही प्रचलित थे। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जो प्रश्न है वो साहित्यिक स्रोत से है। ठीक है, तो इसको भी ध्यान से देखिएगा, यह भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है, निम्न में से कौन बिहार का साहित्यिक स्रोत है? ऑप्शन है ऋग्वेद, अर्थवेद, अर्थवेद, शतपथ ब्राह्मण या एबीसी तीनों। यहाँ पर सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, एबीसी तीनों। ओके, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, बिहार शब्द का प्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में हुआ है? ऋग्वेद, अथर्ववेद, शतपथ ब्राह्मण या बृहदारण्यक। इसका सही जवाब होगा अथर्ववेद, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। आगे बढ़ते हैं। अगला है, मगध का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? ऑप्शन है ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद या शतपथ ब्राह्मण। यहाँ पर सही जवाब होगा ऋग्वेद, यानी कि ऑप्शन संख्या ए सही होगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला है, बिहार में निम्न में से किस साहित्य से बिहार के इतिहास की जानकारी प्राप्त होती है? ठीक है, ऑप्शन है अंगुत्तर निकाय, भगवती सूत्र, दीर्घ निकाय या ए बी सी तीनों। तो बिहार के इतिहास की जानकारी जो है ये तीनों में से मिलती है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अंगुत्तर निकाय और दीर्घ निकाय का संबंध किस धर्म से है? ऑप्शन है बौद्ध, जैन, वैष्णव या शैव। सही जवाब होगा बौद्ध धर्म। अंगुत्तर निकाय और दीर्घ निकाय बौद्ध धर्म से संबंधित है। ओके, आगे बढ़ते हैं। भगवती सूत्र का संबंध किस धर्म से है? ऑप्शन है शैव, वैष्णव, बौद्ध या जैन। तो जो भगवती सूत्र है इसका संबंध है जैन धर्म से, यानी कि ऑप्शन संख्या डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम महाजनपदों की जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? ऑप्शन है भगवती सूत्र, अंगुत्तर निकाय, दीर्घ निकाय या ए और बी दोनों। ठीक है, तो जो सर्वप्रथम महाजनपदों की जानकारी मिलती है ये भगवती सूत्र और अंगुत्तर निकाय दोनों से मिलती है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, महाजनपदों की कुल संख्या कितनी थी? ऑप्शन है चौदह, पंद्रह, सोलह या सत्रह। तो कुल महाजनपद कितने थे? सोलह थे, यानी कि ऑप्शन संख्या सी सही होगा यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बिहार में कुल कितने महाजनपद स्थित थे? ऑप्शन है दो, तीन, चार या पाँच। तो बिहार में कुल महाजनपदों की स्थिति कंडी संख्या है वो है तीन। यहाँ पे ऑप्शन नंबर याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन बिहार स्थित महाजनपद नहीं है? ठीक है, महाजनपद नहीं की बात हो रहा है। ऑप्शन है अंग, मगध, वज्जी या फिर वत्स। तो सही जवाब होगा वत्स। बाकी तीन महाजनपद जो है ये बिहार के महाजनपद थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, तबकात नासिरी के लेखक कौन है? ऑप्शन है मिन्हास उज सिराज, दाऊद खान या खा, अब्बास खां सरवानी या इनमें से कोई नहीं। तो तबकात नासिरी के जो लेखक है वो है मिन्हास उज सिराज। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी पुस्तक अब्बास खां सरवानी द्वारा लिखित है? ऑप्शन है तारीख है दाऊदी, पादशाहनामा, तारीख है शेरशाही, तारीख है फिरोज शाही। सही जवाब होगा तारीख है शेरशाही, यानी कि ऑप्शन संख्या सी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी पुस्तक भारत में लिखित फारसी की प्रथम रचना है? ठीक है, ऑप्शन है तबकात नासिरी, किताबुल हिंद, गुलबाग या हिंदनामा। इसका सही जवाब जो है वो होगा तबकात नासिरी। ठीक है, यानी कि ऑप्शन संख्या ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन वाक्यात ए मुस्ताकी के लेखक हैं? ऑप्शन है शेख कबीर, रिजकुल्ला, इख्तसान देहलवी या अख्तर हुसैन काजी। तो इसका सही जवाब जो होगा वो होगा रिजकुल्ला। ठीक है, यानी कि ऑप्शन संख्या बी सही होगा यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में से कौन गुलाम हुसैन ताब तबाताई की रचना है? ऑप्शन है वाक्यात ए मुस्ताकी, हिंद सोम, सिया उल मुख्त खैरनी या हिंदनामा। तो इसका सही जवाब होगा सिया उल मुख्तखैरनी, ये जो है हुसैन तबाताई की रचना है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कीर्ति लता और कीर्ति पताका के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है कबीर, नामदेव, भाग नागार्जुन या विद्यापति। ऑप्शन होगा विद्यापति, यानी कि ऑप्शन संख्या डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन ज्योतिरीश्वर की रचना है? ठीक है, ऑप्शन है वर्ण भेद, वर्ण रत्नाकर, वर्ण परिचय या वर्ण व्यवस्था। सही जवाब होगा वर्ण रत्नाकर, यानी कि ऑप्शन संख्या बी सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला कार है प्रश्न है, रजनी रत्नाकर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है विद्यापति, नागार्जुन, चंदेश्वर या ज्योतिरीश्वर। इसका सही जवाब होगा चंदेश्वर। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन अकबरनामा के लेखक हैं? ऑप्शन है जियाउद्दीन बर्नी, मिनहाज उस सिराज, अबुल फजल <coughs> सॉरी या फिर अब्दुल हमीद लाहौरी। सही जवाब होगा ऑप्शन सी अबुल फजल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसकी रचना इंडिका है? तो ये एक फेमस पुस्तक है, फेमस क्वेश्चन भी है। तो इंडिका ऑप्शन की बात की जाए, वेंसवांग, इत्सिंग, फाहियान या मेगास्थनीज। तो इसका सही जवाब होगा मेगास्थनीज, यानी कि ऑप्शन संख्या डी सही होगा।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका संबंध यूनान से है? ऑप्शन है नूनीज, हैमिल्टन, मेगास्थनीज या कैप्टन कुक। इसका सही जवाब होगा मेगास्थनीज, यानी कि ऑप्शन संख्या सी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका यात्रा वृतांत बिहार के लिए साहित्यिक स्रोत माना जाता है? ऑप्शन है ह्वेनसांग, फाहियान, इत्सिंग या एबीसी तीनों। तो यह हुआ ह्वेनसांग, फाहियान और इत्सिंग तीनों, यानी कि ऑप्शन संख्या डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने मुगल काल में बिहार की यात्रा की? ऑप्शन है John Marshall, Peter Mundy, Manucci या एबीसी तीनों। इसका सही जवाब होगा एबीसी तीनों, यानी कि जॉन मार्शल, पीटर मुंडी या मनुची। ठीक है, यानी कि ऑप्शन संख्या डी यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन है और आखिरी क्वेश्चन आज का, निम्न में से किस यूरोपीय यात्री का यात्रा वृत्तांत बिहार के इतिहास का साहित्यिक स्रोत है? ऑप्शन है रॉल्फिच, एडवर्ड टेरी, मॉनरिक या एबीसी तीनों। इसका भी सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि तीनों ही सही है। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतने फ्रेंड। हम लोगों ने लगभग फोर्टी फाइव प्रश्नों को लगभग किया है। उम्मीद है ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी bihar special प्रश्नों के साथ। और अगला जो हमारा टॉपिक होगा वो होने वाला है प्राचीन काल, प्राग ऐतिहासिक काल से। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो देख लीजिए, जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखिएगा and finally thanks for watching.